हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल asia training में। दोस्तों, आपको एक बात तो पता ही होगा कि किसी भी क्रेन को अगर हम चलाते हैं तो उसके पार्ट्स के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कल को अगर कोई सामान या कोई पार्ट्स क्रेन का डैमेज हो जाता है तो आपको अगले को बताना होता है मैकेनिक को कि हमारा क्रेन का ये पार्ट्स ख़राब हो चुका है। एक सक्सेस ऑपरेटर होने के लिए हमें पार्ट्स का पता होना बहुत ज़रूरी है। आज हम इस वीडियो में crawler crane के पार्ट्स के बारे में जानेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जो ये वाला पॉइंट आप देख रहे हैं, इस पॉइंट को हम मशीन डक कहते हैं, जिसपे मशीन पूरा लोड लेती है। उसके बाद वाले पॉइंट को हम काउंटर वेट कहते हैं, जिसपे कि क्रेन बैलेंस बना के मटेरियल को उठाता है और लोडिंग अनलोडिंग करता है। उसके बाद वाले पॉइंट को हम बूम होइस्ट लाइन कहते हैं। उसके बाद वाले पॉइंट को हम जेंट्री कहते हैं। फिर उसके बाद वाले पॉइंट को हम बैक हिट्स कहते हैं। फिर उसके बाद वाले पॉइंट को हम इनर बैल कहते हैं। दोस्तों, ये जो पॉइंट बाय पॉइंट हम दिखा रहे हैं, ये आपको पता अगर हो गया तो आप एक सक्सेस ऑपरेटर बन सकते हैं। फिर उसके बाद वाले पॉइंट को हम बूम होइस्ट रिविंग कहते हैं। उसके बाद वाले पॉइंट को हम आउटर बेल कहते हैं। फिर ये जो ऊपर दिख रहा है आपको दोस्तों, ये बूम पेंडेंट से है। उसके बाद वाले पॉइंट को हम दोस्तों इडलर कहते हैं, इसको हम डिफ्लेक्टर सेफ भी कहते हैं। फिर उसके बाद वाले पॉइंट को हम दोस्तों बैक स्टेप पेंडेंट कहते हैं। फिर उसके बाद वाले पॉइंट को हम दोस्तों जिब मस्ट कहते हैं, जिसे हम जेंट्री के भी नाम से जानते हैं। फिर उसके बाद वाले पॉइंट को हम जिप फॉरेस्ट्री पेंडेंट कहते हैं। फिर उसके बाद वाले पॉइंट को हम जिप टिप्स सेफ कहते हैं। फिर इधर आ जाइए दोस्तों, फिर इस वाले को हम एक्सरी होइस्ट लाइन कहते हैं। फिर इस वाले को हम हेड एच और ओवरहॉल बेल कहते हैं। फिर इस वाले को हम जिप टिप सेक्शन कहते हैं। फिर इस वाले पॉइंट को हम जिप मिड सेक्शन कहते हैं। फिर इस वाले पॉइंट को हम जिप हिल सेक्शन कहते हैं। फिर इस वाले पॉइंट को हम बूम टिप सेव कहते हैं। फिर इस वाले पॉइंट को हम एंटी टू ब्लॉक डिवाइस कहते हैं। फिर इस वाले पॉइंट को हम मेन होइस्ट लाइन कहते हैं। फिर उसके बाद जो दोस्तों ये मेन मेन ब्लॉक है, उसके जो बाद में आता है दोस्तों बूम हिल सेक्शन आता है और आता है बूम स्टॉप आता है और उसके बाद जो है टर्न टेबल है दोस्तों। सो दोस्तों, आपने देखा कि पॉइंट बाय पॉइंट हमने बताया, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और ये जानकारी अगर आपके पास आ गया तो आप एक सक्सेस ऑपरेटर बन सकते हैं। सो दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको ये पॉइंट बाय पॉइंट जो हमने पार्ट्स बताया है ये आपको समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, ताकि हर वीडियो बनाने का मेरा जो मकसद है क्लास बाय क्लास, ये हमारा मकसद सफल हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।